Russia और यूक्रेन की चल रही लड़ाई के दौरान यूक्रेन के तीन रीजन बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आए। एक Donetsk, दूसरा लुहांस्क और तीसरा ये crimea. Donetsk और लुहांस्क जो दोनों Donbas रीजन में सिचुएटेड हैं, इन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी है और crimea को russia ने 2014 में ही अपने कब्जे में ले लिया था। लेकिन आज से कुछ दिनों पहले यहाँ पे वॉर नहीं चल रहा था, फिर भी एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन थी, कभी भी वॉर की शुरुआत हो सकती थी। दुनिया में ये तीन रीजन ही ऐसे नहीं है जहां पे ये सिचुएशन मेंटेन थी, बहुत सारे रीजन हैं इंक्लूडिंग कश्मीर। क्या कहते हैं इस रीजन को और दुनिया में ऐसे इंपॉर्टेंट कौन से रीजन हैं, इसी का आज हम लोग डिस्कशन करेंगे, जहां पे लड़ाई हो तो नहीं रही थी लेकिन सिचुएशन ऐसी थी कि कभी भी लड़ाई हो सकती है। तो ये रहा हमारा टॉपिक frozen conflict. क्या होता है frozen conflict? International relation की टर्मिनोलॉजी में frozen conflict वो सिचुएशन है जब एक एक्टिव armed conflict या कहें कि वार तो नहीं हो रहा होता है लेकिन शांति भी नहीं होती है। एक बारूद का ढेर है जिसमें कभी भी चिंगारी लग सकती है। conflict है लेकिन फिर भी सीज फायर है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया और पाकिस्तान के बीच jammu kashmir हमारा पार्ट है लेकिन फिर भी पाकिस्तान उस पर आंखें लगाए रखता है। एक बार को हम पीछे हटेंगे छोड़ा तो पाकिस्तान उस पर कब्जा कर लेगा। अरुणाचल प्रदेश को चाइना क्लेम करता है। ये सारे frozen conflict हैं जो कि डिसाइडेड नहीं है, पीस मेंटेन नहीं हुई है, लड़ाई कभी भी हो सकती है लेकिन फिर भी एक वॉर नहीं चल रहा है। तो कौन से इंपॉर्टेंट रीजन हैं इंडिया में जहां पे frozen conflict है अभी? देखिए बहुत सारे लोकेशन है लेकिन उसमें सबसे बड़ा अगर किसी का कंट्रीब्यूशन है तो वो ussr का ब्रेकअप है। इस मैप में जो आप ब्राउन एरियाज देख रहे हैं ये सारे frozen conflict के एरिया हैं और ये सारे ussr के खत्म होने के बाद हुए हैं। हम इन सारे लोकेशन को तो कवर करेंगे ही, साथ ही साथ हम इसराइल जाएंगे, वहाँ पे golan heights को कवर करेंगे, साइप्रस जाएंगे और साथ ही साथ हम kosovo भी जाएंगे और साथ ही साथ हम अफ्रीका के भी एक लोकेशन में जाएंगे। सबसे पहले ये समझिए कि ussr सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर क्यों है frozen conflict में। आपको पता होगा कि 1991 के दिसंबर में मिखाइल गोर्बाचोव के टाइम पे ussr का ब्रेकअप हो गया और उससे टोटल 15 कंट्रीज बन गई। ये सारी कंट्रीज जो आप देख रहे हैं इस मैप में, सारी कंट्री इंक्लूडिंग ये बाल्टिक नेशन जो कि आज nato का पार्ट बन गई हैं, बेलारूस, ये सारी कंट्रीज जो हैं ussr से बनी हुई हैं, ये सारे एरियाज। तो कहीं ना कहीं बाउंड्री डिमार्केशन का प्रॉब्लम आएगा, एथनिसिटी का प्रॉब्लम आएगा और इसीलिए russia सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर रहा। सबसे पहले चलते हैं यूक्रेन। ये रहा आपका यूक्रेन। आप लोगों ने आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में crimea के बारे में सुना, Donbas रीजन के बारे में सुना, वहाँ पे दो ऑटोनॉमी लेने वाले जो प्लेसेस हैं उनका नाम सुना, लुहांस्क और Donetsk. लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि यूक्रेन का जो वेस्टर्न बॉर्डर है वहाँ पे माल्डोवा नाम की कंट्री है और उस वेस्टर्न बॉर्डर पे जो ये आप पतला सा स्ट्रिप देख रहे हैं ये भी एक फ्रोजन conflict जोन है। माल्दोवा की एथनिसिटी और यहाँ पे रशियन लोगों की एथनिसिटी के बीच में conflict था। काफ़ी पहले 1990 से लेकर 1992 तक दो साल तक यहाँ पे वॉर चला था और फाइनली आज मोल्दोवा में सिचुएटेड ये transnistria नाम का प्लेस, ये जो पतली सी स्ट्रिप है इसको हम लोग transnistria बोलते हैं। transnistria नाम का प्लेस अपने आप को ऑटोनोमस बोलता है, इंडिपेंडेंट बोलता है और ये कहीं ना कहीं आज भी एक forzen conflict का जोन है जो कि कभी भी उभर सकता है। तो आप कह सकते हैं कि यूक्रेन की वेस्टर्न बॉर्डर पे भी प्रॉब्लम है और यूक्रेन की ईस्टर्न बॉर्डर पे भी प्रॉब्लम है, यूक्रेन के साउथ में भी प्रॉब्लम है। ये रहा उसका और क्लियर मैप, मोल्डोवा, यूक्रेन और बीच में सिचुएटेड ये transnistria रेड वाला। सो यूक्रेन के अराउंड आप ऐसे भी देख सकते हैं, ये पतली सी जो स्ट्रिप है मोल्डोवा के पास, ये है transnistria, ये crimea, ये लुहांस्क और ये Donetsk. ये दोनों लोकेशन लुहांस्क और Donetsk कहाँ पे हैं? Donbas रीजन में। ये सारे conflict वाले जोन हैं। वो अलग बात है कि crimea में तो फिर russia ने कब्जा कर लिया है, लेकिन यहाँ पे forzen conflict है, अभी कोई लड़ाई नहीं चल रही, लेकिन ऑब्वियसली यूक्रेन हमेशा क्लेम करेगा। और लुहांस्क और Donetsk अभी forzen conflict नहीं है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी लड़ाई चल रही है। फिर ये transnistria जो है वो अभी forzen conflict में काउंट होगा। ये तो यूक्रेन के अराउंड एरियाज हैं, लेकिन ussr के बनी कंट्रीज में और भी जगह प्रॉब्लम है। यूक्रेन ब्लैक सी के पास सिचुएटेड है, उसी ब्लैक सी के पास सिचुएटेड है ये जो कंट्री आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये है जॉर्जिया। ये भी ussr से बनी थी। इसमें भी दो लोकेशन मार्क की हुई हैं। जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे तो आप जानेंगे कि जॉर्जिया के ये कौन से पार्ट हैं जहां पे forzen conflict चल रहा है। जॉर्जिया में सिचुएटेड ये दो लोकेशन, पहला है अबखाजिया और दूसरा है साउथ ओसेटिया। इन दोनों रीजन ने अपनी इंडिपेंडेंस 1991 में डिक्लेयर कर दी थी और कहीं ना कहीं ऊपर सिचुएटेड russia ने इन दोनों रीजन को हेल्प की कि वो जॉर्जिया से अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर सके। याद रखिएगा, इनको कोई यूएन में रिकॉग्निशन नहीं मिली है, इन लोगों ने अपना क्लेम किया और कहीं ना कहीं इस रीजन को ये लोग रूल करते हैं russia की हेल्प से। तो ये जॉर्जिया में अबखाजिया और साउथ ओसेटिया भी एक forzen conflict का एग्जाम्पल है। अभी तक हम वही रीजन देख रहे हैं जो कहीं ना कहीं ussr के ब्रेकअप से रिलेटेड है और उसी कॉन्टेक्स्ट में एक और रीजन है, यहाँ पे चले आइए। ये आर्मेनिया है, ये अजरबैजान है और इन दोनों के बीच में जो ये पतला सा यहाँ पे आप स्ट्रिप देख रहे हैं, यहाँ पे पिछले साल तक लड़ाई चल रही थी, अभी सीज फायर है। इस लोकेशन को हम लोग कहते हैं Nagorno-Karabakh. अब आप Nagorno-Karabakh का एक्सपेंडेड मैप देखिए, ये आर्मेनिया है, ये अजरबैजान है, दोनों क्लेम करते हैं इस रीजन को जिसका नाम है Nagorno-Karabakh. ये लड़ाई आज की नहीं है, ये लड़ाई 1988 से ही चल रही है। ऐसे तो ये है अजरबैजान का पार्ट, लेकिन यहाँ पे एथनिक सिटी जिन लोगों की ज़्यादा है वो आर्मेनियन है और यही प्रॉब्लम है। इन्होंने भी अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया था काफ़ी पहले और 2017 में ये Nagorno-Karabakh का उन्होंने नाम दिया अर्थसाख रिपब्लिक। अब हमने ussr के ब्रेकअप से रिलेटेड जितने भी forzen conflict वाले जोन थे वो देख लिए हैं। अब एक बार आप मेडिटेरेनियन सी चलिए, ब्लैक सी के नीचे। ये लोकेशन आपको दिख रही है, ये साइप्रस है। आप सारे लोगों को पता है कि साइप्रस एक कंट्री है, कोई दिक्कत नहीं। साइप्रस के जस्ट ऊपर देखिए कौन सी कंट्री है, टर्की है, राइट। और साइप्रस के थोड़ा वेस्ट साइड चले जाइए, थोड़ा ऊपर जाके आपको यहाँ पे ग्रीस दिखेगा। ग्रीस, टर्की और साइप्रस। ग्रीस एथनिसिटी या कहें कि ग्रीक एथनिसिटी और टर्किश एथनिसिटी के बीच में कहीं ना कहीं फंसा हुआ है साइप्रस। कहने को तो साइप्रस एक कंट्री है, लेकिन रियलिटी ये है, साइप्रस में टर्किश एथनिसिटी के लोग ये वाला एरिया कंट्रोल करते हैं और काफ़ी बाद में 1980s के अराउंड टर्की ने यहाँ पे कैप्चर किया है अपनी एथनिसिटी के नाम पे। पहले ये ब्रिटेन के अंदर आता था, इसकी इंडिपेंडेंस काफ़ी देर से हुई है साइप्रस की, 1960s के अराउंड। ऊपर वाला एरिया जो आप देख रहे हैं, यहाँ पे टर्किश साइप्रियोट्स रहते हैं, इसको कहीं ना कहीं टर्की देखता है। नीचे का जो एरिया है वो ऑब्वियसली नॉर्मल साइप्रस है और यहाँ पे कौन लोग हैं, यहाँ पे ग्रीक साइप्रियोट्स हैं। दो एथनिसिटी है, टर्किश और ग्रीक, उसी के बीच में ये बटा हुआ है। और बीच में आपको ये ब्लू सी लाइन दिख रही है, वॉर रोकने के लिए दोनों के बीच में लड़ाई ना हो जाए, वो जो forzen conflict जोन है कभी उसमें मेल्ट ना हो जाए, आग ना लग जाए, उसके लिए यूनाइटेड, उसके लिए यूनाइटेड नेशन जो है उसने यहाँ पे अपना बफर जोन बनाया हुआ है। बाकी जो कि ये इंग्लैंड के अंदर था एक टाइम पे, तो यूनाइटेड किंगडम ने बेस एरिया भी यहाँ पे बनाया हुआ है, बट वो हमें नहीं जानना है, वहाँ पे इशू नहीं है। यहाँ पे यूनाइटेड नेशन का ये बफर जोन है। इस तरह से संभला हुआ है साइप्रस। अब नेक्स्ट आप एक बार अफ्रीका आ जाइए और अफ्रीका के वेस्टर्न पोर्शन में जाइए। मोरक्को आप सब लोग जानते हैं, अल्जीरिया आप सब लोग जानते हैं, मॉरिशियाना आप सब लोग जानते हैं, लेकिन what about this Western Sahara, ये क्या है? क्या ये कंट्री है? नहीं, वेस्टर्न सहारा एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। 80% यहाँ पे रूल जो करता है वो मोरक्को करता है और बाकी 20% जो है सेल्फ डिक्लेयर्ड इंडिपेंडेंट स्टेट है। इसको और क्लियरली देखना चाहें तो आप ऐसे देख सकते हैं, ये जो रेड वाला पोर्शन है ये पॉलिसारो हेल्ड है, वहाँ की पार्टी है, वहाँ की चीज़ें देखने वाली जिन्होंने अपना इंडिपेंडेंस डिक्लेयर किया हुआ है। बाकी 80% पोर्शन जो है उसको मोरक्को ने होल्ड किया हुआ है वेस्टर्न सहारा को। forzen conflict जोन का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल इसराइल के अंदर। आपको ये तो पता होगा कि ये इसराइल मेडिटेरेनियन कोस्ट पे लोकेटेड है, सी पे लोकेटेड है, और इस इसराइल में कुछ प्लेसेस बहुत न्यूज़ में रहते हैं। सबसे पहले तो इसराइल इजिप्ट के पास लोकेटेड है, राइट, जॉर्डन के पास लोकेटेड है, लेबनान के पास लोकेटेड है और साथ ही साथ syria के पास लोकेटेड है।
बाकी जगह तो चलिए लड़ाई खत्म हो गई, कोई बात नहीं। अच्छा, एक चीज़ जानने के लिए कि गाजा स्ट्रिप और ये जो आप येलो वाला बाकी छोटा-छोटा पोर्शन देख रहे हैं वेस्ट बैंक में, देखिए मेन लोकेशन वेस्ट बैंक है और गाजा स्ट्रिप है। गाजा स्ट्रिप में येलो वाला पोर्शन और ये जो आप देख रहे हैं बीच बीच में येलो येलो येलो, ये पैलेस्टीनियन है। और जो बाकी ब्लूइश पोर्शन देख रहे हैं आप वेस्ट बैंक में, वहाँ पे इजरायली लोगों ने अपने जो है एनक्लेव बनाए हुए हैं। एक तो ये, और बीच में ये वाला जेरूसलम है। लेकिन इसके ऊपर देखिए इसराइल के अंदर ये प्लेस क्या लिखा हुआ है, occupied Golan Heights. This actually belongs to Syria, लेकिन syria ने जब आक्रमण किया इसराइल पे, जब लड़ाई हुई तो उसके बाद एक बार ले लिया है इसराइल ने, और चूंकि syria कमज़ोर पड़ी हुई है तो इसराइल ने कब्जा किया हुआ है। ये भी एक frozen conflict जोन है, कभी भी वार हो सकता है। नेक्स्ट, थोड़ी देर पहले आपने टर्की देखा था, ग्रीस देखा था और उसके बगल में यहाँ पे इटली है। यहाँ पे देखिए यूरोप का ईस्टर्न और कहें कि साउदर्न पोर्शन, ये रेड वाला पोर्शन आपको दिख रहा है, ये पूरा पोर्शन पहले एक कंट्री था जिसका नाम था yugoslavia, और yugoslavia के जो प्रीमियर थे उनसे जवाहरलाल नेहरू की काफ़ी दोस्ती भी थी नॉन अलाइन मूवमेंट के दौरान। लेकिन ये yugoslavia आज एक कंट्री नहीं है। ussr का भी ब्रेकअप हुआ था, yugoslavia का भी ब्रेकअप हुआ। फर्क बस इतना है कि ussr में russia रह गया फाइनली, लेकिन yugoslavia एज ए कंट्री खत्म हो गई। 1991 का हाल देखिए, क्रोएशिया, स्लोवेनिया और मैसेडोनिया अलग कंट्रीज इंडिपेंडेंट हो गए। बच गया क्या? बॉस्निया, सर्बिया, मॉन्टेनिग्रो और एक छोटा सा पार्ट देख रहे हैं आप, के लिखा हुआ है, वो आपके लिए ज़रूरी है क्योंकि वो kosovo है। फिर क्या होता है, फिर बॉस्निया भी सेपरेट हो जाता है। अब क्या बचतेंगे, सर्बिया, मॉन्टेनिग्रो और kosovo. अब ये सर्बिया की फोर्सेज जो हैं वो kosovo के लोगों पे अटैक करते हैं क्योंकि kosovo के लोग अपनी इंडिपेंडेंस की डिमांड करते हैं। बाद में इसमें से मॉन्टेनिग्रो भी इंडिपेंडेंट हो जाता है, एक अलग कंट्री बन जाता है, तो अब बच जाता है सर्बिया ओनली। सर्बिया के लोग फिर भी अटैक कर रहे थे, पहले से ही अटैक कर रहे थे, तो फिर nato की फोर्सेज इंटरवीन करती हैं। ये पहले ही हो जाता है, इनफैक्ट 1999 में ही हो जाता है। nato की फोर्सेज इंटरवीन करती हैं और kosovo को वहाँ पे सेव करती हैं, और kosovo एक आज semi recognised, partially recognised independent state है, कोई प्रॉपर कंट्री नहीं है। लास्ट में ये जो पोर्शन बच गया है ये kosovo, और ये कहीं ना कहीं आज भी चूंकि सेमी रिकॉग्नाइज्ड है, पार्शियली रिकॉग्नाइज्ड है, तो सर्बिया और kosovo के बीच में क्या है, सर्बिया और kosovo के बीच में एक forzen conflict है। मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट लोकेशन बता दिए, लेकिन याद रखिएगा इंडिया और पाकिस्तान के बीच में jammu kashmir एक forzen conflict है, लद्दाख का एरिया एक forzen conflict है, और कह सकते हैं कि चाइना के हिसाब से नॉर्थ ईस्ट भी हमारा forzen conflict है क्योंकि चाइना उसको अपना पार्ट बोल रहा है बार बार, जो कि कभी नहीं होने वाला। इसके अलावा आप कोरिया चले जाइए, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों अपने आप को एक कंट्री कहते हैं, लड़ाई नहीं हो रही, लेकिन नॉर्थ का कहना है कि साउथ का पार्ट भी उसी का है, साउथ का कहना है कि नॉर्थ का पार्ट भी उसी का है। तो कोरिया में नॉर्थ और साउथ के बीच में जो बॉर्डर है वो भी एक forzen conflict का एरिया है। तो आशा है कि आपको ये लेक्चर यूजफुल लगा हुआ होगा, काफ़ी चीज़ें मैपिंग वगैरह से समझ में आई होंगी। So thank you for listening and thank you for being with me. Take care, tata, bye bye. पसंद आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब। Thank you.